बॉलिवूड का खेलजु यानि की रन्वीर सिंग डेड़पूल 2 में डेड़पूल की आवाज बनने के बाद अब खुद सूपर हिरो बनने के लिए तयार है जी हाँ, रन्वीर सिंग बन कराएंगे इंडिया के सूपर हिरो खुद रन्वीर ने कहा कि अब लोगों को जादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा इस तरह की सूपर हिरो फिल्मों के लिए रन्वीर तयारी में लगे हुए है नमशकार, मैं हूँ अब शेक, आपने लॉग इन किया है फिल्मी बीट बॉलिवूड एक्टर रन्वीर सिंग ने चल्द रिलीज होने वाली सूपर हिरो फिल्म में डेडपूल 2 की आवाज दी है और ट्रेलर में हूँ उनका डायलोग डिलिवरी और डेडपूल की एक्टिंग का जबरदस कॉमिनेशन देखने को मिल रहा है डेडपूल की हिंदी वर्जन में रन्वीर ने आवाज दी और ये मार्वल के ऐसे सूपर हिरो हैं जो काफी फन ही और अपनी अलग तौर तरीकों वाले इंसान है लेकिन हाली में इसी बारे में बात करते हुए रन्वीर सिंग ने कहा कि वो वक्त दूर नहीं जब भारत को उनका खुद का अपना ब्लू सूपर हिरो मिलेगा मैंने वाकई में कई मज़ेदार सूपर हिरो करेक्टर्स देखे हैं उमीद है कि अब भारत को जादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा सूपर हिरो प्रोजेक्ट के अलावा जब उनसे पूछा गया कि क्या वो इंग्लिश फिल्मों में काम करने के बारे में सोच रहे हैं और सही मौके की तलाश में हैं इस पर जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि हां मैं ऐसे प्रोजेक्ट का हिस्सा बनना चाहता हूँ जैस दॉल्स की आवाज में इस फिल्म के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि डेडपूल का फर्स पार देखने के बाद ही ये मेरी पसंदिदा फिल्म बन गई थी उसकी एनरजी मेरे एनरजी से मैच करती है गौर तलब है कि रनवीर सिंग चल दी रोहिज शेटी के साथ फिल्म सिंबा की शूटिंग शुरू करने वाले हैं वही पर फिल्म गुली बोई की शूटिंग वो खत्म कर चुके हैं काफी टाइम पहले तो फिलाल दो उमीद है कि आने वाले टाइम में जब इंडिया की कौई कमाल की सूपर हिरो वाली फिल्म आएगी तो उसमें ने बातों बातों में दे दिया है इस वीडियो में फिलाल इतना ही